हेलो और इन वेलकम अगेन ओल आफ यूटूब चनल बच्चो आप सब लोग देख रहे हैं डिफेंस गुरुज स्वागत आप सब लोगों का और अभी मैं शेयर करने वाला हूँ 25 अगस का फर्स्ट मॉर्णिंग शिट के अंदर जो पेपर हुआ है अभी कंड़क्ट अभी मेरे स्टूरेंट्स बार आया तो मुझे उनके जरीए कुछ एनलेसिस मैंने किया है ठीक है जो कोश्चन वहां पर पूछे गए हैं किस टाइब कोश्चन थे क्या 24 के पैटरन पर सेम था या फिर कौन-कौन से कोश्चन वहां पर आये थे क्या कैसा रिजनिंग था कैसा इं रिजनिंग के 32 कोश्चन थे इंग्लिश 25 और जीएस 25 में तो कुछ भी चेंज नहीं था ठीक है एस कंपेरिट इफा टॉक आउट पाटरन ठीक है वही मैथ के कोश्चन थे बच्चे प्रॉफिट लो से दो कोश्चन थे वही कंपाउं इंटरस सिंपल इंटरस रेशो प्र बाकी लगबग आप अटेंप्ट कर सकते थे ठीक है यू के इसली अटेंप्ट आई थिंग 12 तो 13 कोश्चन बच्चे यहां पर आप इसली अटेंप्ट कर सकते थे आउट ओफ 18 जहां तक मुझे अभी रिस्पॉंस मिला है 7 तो 8 केंड़ेट का फीडबैक मुझे मिल चुका है तो उसके एकोडिंग आप बच्चे 12 to 13 कोश्चन आप मैथ के इंदर टेंब कर सकते हैं रही बाद बच्चे जीएस की तो जीएस as compared to 24th is little bit easy क्या है बच्चे easy था जिस प्रकाश 24 को morning shift पेपर easy आया था ठीक as compared to evening shift evening shift वाला थोड़ा सा tough था बच्चे as compared to morning shift अगर हम बात क of course था उससे काफी advantage वह और काफे सारा question हुआ ही पूछे जा रहे हैं तो on and average is going good ठीक है बच्चे अच्छा score बना के रहे हैं बहुत कुछी मिले बच्चे बोलने कि सर 80 minimum attempt कर गया हैं तो मैं पूरा शोर हूं जब result आएगा तो आपके साथ मैं scorecard भी share करूँगा जो मेरा target रह देखना वीडियो मत देखिए मुझे मैं किसी को force नहीं कर रहा हूं ठीक है अगर आपको अच्छा लगता तो well and good नहीं लगता तो आप चैनल छोड़के दूसा चैनल देख लीजिए लेकिन मैं आपको बताऊं तो reality का न रहीवा बच्चे इंग्लिश की तो अन्टोनियम स बच्चे ठीक है उसके बाद रोटेशन वाले थे पेपर पैटरन सेम था ठीक है अब जड़ा कुछ जिएस को चर्चा कर लेते हैं बच्चों को मिस्र मुस्लिम लीग से कोश्चन था ठीक है आई एनसी फाउंडर से कोश्चन था किसने फाउंड गया था मुगल डैनेस्ट जो वकैब पूछे हैं बच्चे वो सिनोनियम देख लो स्किरमिस का पूछा है इनेट पूछा है बैफल पूछा यह तीनों सिनोनियम थे अगर मैं बात को एन्टोनियम की क्लेंडर से पूछा है यह सारे कि चरलेश और मैलाइस यह सब लोग हम जस्ट मैंने वकैब के 10 पूछा गया है ठीक है इडियम फ्रेश बच्चे अगर बात कर लो कि 50% से बिल्कुल वकैब जो है जो इडियम फ्रेश की वो सेम पूरे उस से है तो बड़ी खुशी मिल रही है और मैं बहुत खुश भी हूँ अब देखो बच्चे और वन आउट से पूछा था एक अथर आउट से बानता हु आप लो कोशन ठीक ठाक बना सकते थे अगर थोड़ा भोत भी प्रेक्टिस किया होगा था अपने रही बात रिजनिंग की बाच्चो आपको 22-25 कोशन आपको अठेंट बेसिक करने चाहिए थे रही बात अगर जीकेगी तो मैं थोड़ा सा इसके इंदर advantage बढ़ाऊंगा क्योंकि paper as compared to पिशेवाले से थोड़ा सा simple आया है that is around 10 to 12 to 13 question मैं जी इसके इंदर मानके चलता हूँ और बच्चे same कहानी मैं English के इंदर भी 12 to 13 question मैं मानके चलता हूँ safe attempt होगा तो बच्चे 36 और 22 कितने question होगे that is 58 question और यहां पर कितने होगे बच्चे 49 और 24 मतलब इस around 64 ठीक है तो यह आपका रहेगा बाकि आज शाम को cut off का वीडियो भी आएगा देखना जरूर ठीक है around on and average more than 500 प्लस बच्चों का feedback से बनाऊंगा क्योंकि काफी बच्चे Facebook और यह एड है मुझे Facebook फोलो करने के लिए वीडियो के description box में जाकर मेरे telegram channel को join किजिए वहाँ 3000 है Facebook और 13,000 लोग फोलो करें तो thank you for your support and help तो अब next video में आपके सामने question लेकर आऊँगा थोड़ी देर में अभी वीडियो को देखी ज़रा thank you